अब जब Dayashankar Singh से Swati Singh से जुड़ा हुआ सवाल Zee Hindustan ने किया तो Dayashankar Singh जो है वो भड़क गए। जी हाँ, और आपको ये भी बता दें कि नई सूची जो भारतीय जनता पार्टी की ओर से भी जारी की गई है उसमें Ballia से प्रत्याशी भी हैं Dayashankar Singh, लेकिन जब उससे उनसे सवाल किया गया, Zee Hindustan ने जब उनसे सवाल किया Swati Singh से जुड़ा हुआ, तो भड़क गए Dayashankar Singh. और क्या कुछ कहा है वो आपको यहाँ पर हम सुनवा देते हैं।
प्रदेश उपाध्यक्ष Dayashankar Singh को Ballia सदर से भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया है। इस वक्त हमारे साथ हैं वो। सर, 2007 में आप चुनाव लड़े थे, 2022 में फिर चुनाव लड़ने जा रहे हैं, क्या फर्क देखते हैं और सदर सीट को लेकर क्या कहेंगे?
2007 से लेकर के और 2022 तक बहुत uttar pradesh की राजनीति बहुत बदल चुकी है। अब जो है uttar pradesh में विकास की राजनीति हो रही है।
आनंद स्वरूप शुक्ला जो मंत्री हैं आपकी सरकार में, उनका टिकट बदल करके आपको वहां से टिकट दिया गया है। फैक्टर ब्राह्मण बाहुल्य क्षेत्र को लेकर के देखा जा रहा था, वो जीत करके भी आए थे। आप वहां से चुनाव लड़ रहे हैं तो क्या एंटी इनकम्पेंसी जो मंत्री के साथ था वो आपके ऊपर फैक्टर डालेगा क्या?
जब हम सरोजनी नगर में आ, आ, हम लोग चुनाव लड़ने के लिए आए थे उस समय भी कोई तैयारी नहीं थी। यहाँ पर भी उसी तरह के प्रश्न के लोग खड़ा करते थे शत प्रतिशत, जबकि एक प्रत्याशी केवल ब्राह्मण लड़ रहे थे। पूरे जितने लोग चुनाव लड़ रहे थे उसमें एक मात्र ब्राह्मण प्रत्याशी भी कैबिनेट मंत्री सरदार प्रताप शुक्ला जी, लेकिन शत प्रतिशत लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया। बल, और Ballia में भी आप देखेंगे शत प्रतिशत वोट भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
आपने सरोजनी नगर का जब जिक्र कर लिया तो Swati Singh का टिकट वहां से काटा गया, आप, आपको टिकट मिला है तो क्या वो Ballia में नज़र आएंगी? क्योंकि कई सारे लोग इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि आपने सरोजनी नगर से टिकट मांगा, बैनर पोस्टर लगा दिया और तमाम सारी विवाद जो है शीर्ष नेतृत्व तक गया, जिसकी वजह से उनका टिकट कट गया। तो Ballia में किस तरीके से देखते हैं, उनको लेकर के क्या कहेंगे आप?
आप इस हमसे ज़्यादा आप जानते हैं, क्योंकि आपने तो कहा था कि वो समाजवादी पार्टी में जा रही हैं। ये आप ही के चैनल नहीं, आप ही ने कहा था, आप ही के चैनल चला रहा था।
नहीं, मैंने नहीं कहा था।
और, और उसके बाद जब टिकट डिक्लेयर हो गया तो Swati Singh जी ने क्या कहा, वो भी आप ही के चैनल चलाया कि भाई Swati Singh ने कहा कि मैं भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता हूँ और रहूँगी। तो ये आप जानिए कि वो, वो पार्टी की कार्यकर्ता है, पार्टी की कार्यकर्ता रहेंगी, पार्टी के लिए काम करेंगी।
नहीं तो अगर सपा में चली जाती तो आप खुश होते क्या?
नहीं, खुश नहीं होते। आप, आप जैसे लोग जो है भ्रमित कर रहे थे राजनीति में, वो बता रहा हूँ कि आप उसको भ्रमित कर रहे थे कि वो जा रही हैं। हमारे यहाँ तो आप लोग स्वयं आए थे, लेकिन उन्होंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि मैं भाजपा की हूँ, भाजपा की रहूंगी और, अ, मैं, मैं, अ, मैं जन्म से भाजपा हूँ और जन्म से अब मरते दम तक भाजपा रहूंगी।
तब तो आप खुश हैं ना कि अब Ballia जाएंगी, वो चुनाव प्रचार करेंगी।
अरे, अरे मैं वो पूरे प्रदेश की प्रचार करेंगी। हाँ, हाँ।
ठीक है, अब इससे अलग हट करके सुरेंद्र सिंह जो विधायक हैं बैरिया से, उनका टिकट आप लोगों ने काट दिया है, वो नाराज़ हैं, कह रहे हैं कि आठ तारीख को हम निर्दलीय चुनाव लड़ने जाएंगे। उसको कैसे देखते हैं? क्योंकि Ballia में अगर माना जाए तो मौके मौके पे यूथ के लिए, जनता के लिए वो खड़े रहे हैं, तो उस नाराज़गी को कैसे दूर करेंगे आप लोग?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के वो कार्यकर्ता हैं, बहुत निष्ठावान कार्यकर्ता हैं और पार्टी के लिए बहुत सदैव समर्पित रहे हैं और हम ये जानते हैं आने वाले दिनों में भी वो भाजपा के लिए काम करेंगे।